आज मैं आपके साथ जो Pastry ki recipe शेयर करने वाली हूँ ना, यकीन माने यूट्यूब की तारीख में अब तक किसी ने इतनी तफसील से आपके साथ ऐसी कोई वीडियो शेयर नहीं की होगी। इस वीडियो को मुकम्मल देखकर आप पहले ही बार में घर में केक पेस्ट्रीज बनाने में एक्सपर्ट हो जाएंगे। तो बाज़ार से सस्ती, साफ़ सुथरी, लो कॉस्ट पेस्ट्री सिर्फ और सिर्फ पच्चीस या तीस रुपए में ये एक पेस्ट्री आपको पड़ेगी और इसे खाकर आप बाज़ार की पेस्ट्रीज का टेस्ट भूल जाएंगे। और मेरा दावा है कि जिस जिसे बेकिंग की अलिफ बे भी नहीं ना पता, अगर वो ये वीडियो पूरी देख ले तो आज ही मास्टर बन सकता है। तो शुरू करते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से। यहाँ मैं आपको हर तरीके से समझाने वाली हूँ, मेजरिंग कप से भी, ये जो मेजरिंग कप आते हैं बाज़ार से, ग्राम मशीन से भी, और ये घर के आम कप से भी, हर चीज़ से आपको मेजरिंग मैं इसकी सिखाऊंगी, मैदे की और चीनी की। इतनी क्लियर मैं आपको बताने वाली हूँ कि आपको दिमाग में बैठ जाएगी कि आपने ये किस तरह लेना है। अगर आपके पास वेट मशीन है तो बहुत बेहतरीन है, नहीं तो ये वाले कप आप ख़रीद छोड़ें। एक कप मैदा, ये देखें, ये हल्के हाथ से लिया हुआ, भरा हुआ नहीं है ज़्यादा, और इसी का आधा कप चीनी, ठीक है। ये एक कप मैदा आधा कप चीनी ही होना चाहिए, पूरा पूरा बराबर नहीं लेना हमने, चीनी हमेशा कम रखी जाती है। अब घर के कप में बताती हूँ, घर में कप इस तरह का हर हर एक घर में होता है लोकल सा कप। आपने एक कप मैदा लेना है, आधा कप चीनी, एक कप मैदा आधा कप चीनी, इस चीज़ को नोट कर लें। एक कप मैदा है तो आधा कप ही चीनी होगा। अब आपको मैं स्केल पे भी बताती हूँ कि ये कितने ग्राम बनेगा। तो सबसे पहले वेट मशीन जो मैं इसको करती हूँ ऑन आपके सामने, यहाँ पर कोई मैं प्लेट रख लेती हूँ ताकि इसमें मैद, जो मैदा है उसकी मेजरमेंट करके आपको बता सकूँ। प्लेट का वज़न मैंने ज़ीरो कर दिया है, टेयर कर दिया है इसमें से। अब जो मैदा एक कप है ना, ये हमारे पास होना चाहिए एक सौ बीस ग्राम, ये एक सौ अठारह है, थोड़ा सा मैं और डाल लेती हूँ इसको, एक सौ बीस ग्राम। देखें ना कप थोड़ा सा कम था तो आप कप फुल कर लीजिए। एक सौ बीस ग्राम होना चाहिए आपके पास मैदा, एक कप होना चाहिए। तो ये अगर मेजरिंग स्केल में आप कर रहे हैं तो एक कप भरकर एक सौ बीस ग्राम, या ये एक कप भरकर ये भी एक सौ बीस ग्राम मैंने नापा है, कोई भी कप ले लें आप, एक कप मैदा, ठीक है। यहाँ तक आपको क्लियर हो चुका। अब मैं आपको चीनी का बताती हूँ। जो ये जो मेन छोटी छोटी चीज़ें हैं ना, अगर ये आपको समझ आ गई ना, आप तो केक कोई भी बेक कर सकता है, कोई बच्चा भी कर सकता है। अब यहाँ पर देखें वेट स्केल पर मैं फिर से रखती हूँ कोई वज़न यहाँ पर मैंने रखा एक बाउल, इसका वज़न मैंने ज़ीरो किया और अब मैंने आधा कप चीनी इसमें शामिल की। कितने हुई? एक सौ बीस ग्राम। देखा ना, एक कप मैदा एक सौ बीस ग्राम क्योंकि वो हल्का होता है, आधा कप चीनी एक सौ बीस ग्राम क्योंकि वो भारी होती है वज़न में। तो इस चीज़ को आप नोट कर लें कि आपने चीनी आधी ही लेनी है जितना आपने मैदा लिया। मतलब एक कप घर वाला भर कर हमने मैदा लिया है ना, तो आधा कप ही चीनी लेनी है, पूरा नहीं लेना हमने, वरना आपका केक बैठ जाएगा। इस चीज़ को नोट कर लें, इस चीज़ को कहीं लिख के रख लें, ये चीज़ आपको बहुत काम आने वाली है कि आपने चीनी हमेशा हाफ लेनी है। एक सौ बीस ग्राम मैदा, एक सौ बीस ग्राम चीनी, एक कप मैदा, आधा कप चीनी। इस चीज़ को नोट कर लें। होप सो अच्छे से समझ आ गई होगी। अब लेने हैं अंडे। अंडों की भी आपको बहुत तफसील से चीज़ समझाती हूँ मैं। मेरा नहीं ख्याल कि अब तक आपको किसी ने इतनी तफसील से बताया होगा। तो यहाँ पर मैं एक कप मैदे के साथ चार अंडे ले रही हूँ, ठीक है। अगर तो आपने दो अंडों के साथ बनाना है ना, तो फिर आपने क्या करना है, आधा कप मैदा लेना है और वन फोर्थ कप चीनी लेनी है। ये दो अंडों की रेसिपी है। आधा कप मैदा, वन फोर्थ कप चीनी, दो अंडे, ठीक है। और यहाँ पे घर वाले कप में आधा कप मैदा और इतनी चीनी और दो अंडे, ठीक है। ये चीज़ समझ आ गई आपको। मैं बना रही हूँ चार अंडों के साथ एक कप मैदा, ठीक है, आधा कप चीनी और चार अंडे। होप सो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। ये देखें, कप मेजरिंग वाला पूरा कप मैदा, आधा कप चीनी और ये चार अंडे। यहाँ तक होप सो आपको बहुत अच्छे से समझ आ चुकी होगी हमने ये तीनों चीज़ें कैसे लेनी है और किस तरह लेनी है। अब नेक्स्ट स्टेप है हमारे पास, सबसे पहले हमने मैदे को छानना है। चारों अंडों को मैंने साइड पे कर दिया, अभी नहीं करना, पहले हमने इस चीज़ को तैयार करना है। स्टेप वन है ये हमारे पास। एक कप मैदे को मैंने छाननी में डाला। अब बेकिंग पाउडर को समझें, बहुत इजी तरीके से मैं आपको समझा रही हूँ। ये मेरे पास हाफ टी स्पून है, ठीक है, हाफ टी स्पून आपने भर कर एक दफ़ा लिया, हाफ टी स्पून अगर आप दो अंडों का बना रहे हैं, ठीक है। अगर आप दो अंडों का बना, चार अंडों का बना रही हूँ मैं, तो मैं दो हाफ टी स्पून डालूंगी, चार अंडों के साथ दो हाफ टी स्पून। अच्छा, इस चीज़ को मैं एक और तरीके से समझाती हूँ। देखिए, एक कप मैदा लेंगे हम, ठीक है, तो एक टीस्पून भरकर बेकिंग पाउडर, आधा कप मैदा तो आधा टीस्पून बेकिंग पाउडर। इस चीज़ को लिख के रख लें, एक एक कप मैदा, एक टीस्पून बेकिंग पाउडर, आधा कप मैदा, आधा टीस्पून बेकिंग पाउडर। तो यहाँ पर ये देखें, इसको मैंने अच्छी तरह से छान लिया। बेकिंग पाउडर अच्छे वाला यूज़ करें और उसको एयर टाइट करके बंद करके रखा करें ताकि ये ख़राब ना हो। अब ये देखें, ये छान लिया मैंने।
इस तरह का विस्क हर घर में मौजूद होता है। इससे हमने मैदे और बेकिंग पाउडर में एयर लेकर आनी है। ये देखें, इस तरह हमने इसको ऐसे विस्क करना है कि इसके दाना दाना ज़र्रा ज़र्रा जो है ना वो आपस में ऐसे मिक्स हो जाए, एयर आ जाए इसमें। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है, इससे आपका केक फूलेगा, फ्लफी बनेगा, ठीक है। ये लाजमी करना है स्टेप। अब इसको करते हैं हम साइड पर और इसके बाद हमने करना है सांचा तैयार। अच्छा, सांचे की भी बड़ी गेम है, लोग छोटा सांचा यूज़ कर लेते हैं और फिर कहते हैं केक हमारा फूल कर बैठ क्यों जाता है। आपका आपकी गलती है, सारा कुछ आप ठीक करते हैं, सांचा छोटा। अब ये पेस्ट्रीज का सांचा मैंने लिया है, देखें कि चार अंडों के लिए इतना बड़ा सांचा लगेगा ही लगेगा। आपने अगर गोल लेना है, कोई आ, कोई देगची ले लें, आपने हाफ बैटर रखना है, हाफ जगह खाली छोड़नी ही छोड़नी है, केक फूलेगा। अगर आपने पौना पौना का जो है आपका सांचा भर लिया आपने अपनी वो जो मिक्सचर से, और फिर आप कहेंगे कि जी हमारा केक फूल फूला था और फिर बैठ गया, वो गलती आपकी होगी। आधा आधा सांचा होना चाहिए, आधी जगह खाली होनी चाहिए। अब मैंने लो कॉस्ट बना रही हूँ तो मैं यहाँ पर बटर पेपर नहीं यूज़ कर रही, तो घर में बना रही हूँ बच्चों के लिए, तो आप कोशिश करेंगे जितना कम से कम खर्चा आप कर सकते हैं। यहाँ पर दो तीन ड्रॉप मैंने ऑयल के डाले, ब्रश की मदद से अच्छी तरह से मैंने इसको ऑयल कर लिया पूरे सांचे को। आप घर का कोई भी रजिस्टर का कोई पेपर, कोई कॉपी का पेपर, कोई भी आप लेकर इसको बटर पेपर बना सकते हैं इजीली। इसको आपने इस तरह सांचे के अंदर सेट करना है। चाहे तो किनारे काट लें, छोटा कर लें, बिल्कुल नीचे तक बराबर कर लें, लेकिन मैंने पूरे का पूरा पेपर लिया है, इसके मैं कॉर्नर्स बना लूँगी। इस तरह इसे हमने सेट कर लेना है इस सांचे के अंदर। इससे आपका केक बहुत ईजीली स्मूथली सी ऐसे बाहर आ जाएगा एक सेकंड में। तो ये देखें, ये सारा मैंने बिठा लिया और वही ऑयल वाला ब्रश मैंने इसके ऊपर से फेरना है लाजमी। एक तो ब्रश भी साफ हो जाएगा, ऑयल हट जाएगा और हमारा जो बटर पेपर रेडी हो जाएगा। अच्छी तरह से सारे किनारों से हमने और दरमियान से भी ऑयल को मिक्स कर लेना। अब ये हमारा हो गया सांचा तैयार। तो पहले ये काम लाजमी करना है, ये सेकंड स्टेप है हमारा, इसे हमने लाजमी करना है। इसको करते हैं साइड पर और एक देगचा मैं रख रही हूँ ऊपर चूल्हे पर हल्की दम वाली आंच पर, ठीक है, वो हमने पहले ही करना है गरम। अब यहाँ पर मैं अंडे तोड़ लेती हूँ एक बर्तन में, जिसमें हमने गहरा बर्तन लेना है, ये भी लाजमी देखें, अंडे जो है ना फूलेंगे, अंडों के लिए गहरा बर्तन ही चाहिए हमें। अब आपके पास ये लाजमी होनी चाहिए, बीटर लाजमी होना चाहिए। मैं वेस्ट पॉइंट का यूज़ कर रही हूँ, दस साल हो गए इस बीटर को और आज तक नहीं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कभी ख़राब हुआ, और बहुत अच्छी स्पीड से है इसकी भी। तो आप बीटर लाजमी लें, अगर आप आ, करना चाहते हैं, बेकिंग करना चाहते हैं तो ये लाजमी लें।
अब ये देखें अंडे देखें कितने थोड़े से लग रहे हैं ना। अब मैं जब इसको बीट करूंगी ना तो ये पौना जग हो जाएगा। अब इसमें जो चीज़ें डालनी मैं पहले वो डाल लूँ। अंडों की स्मेल ख़त्म करने के लिए यहाँ पर वनीला एसेंस के चंद ड्रॉप्स लाजमी जाएंगे, ये स्किप नहीं कर सकते आप, वरना केक में से अंडे की स्मेल आएगी। अब इम्पोर्टेंट स्टेप है यहाँ पर पाइनएप्पल जो एसेंस है ये मिल जाता है सत्तर अस्सी या नब्बे रुपये का, इजीली मिल जाता है आपको कहीं से भी। तो पाइनएप्पल फ्लेवर डालने का मकसद है, हमने पाइनएप्पल नहीं डालना यहाँ पर, हमने सिर्फ फ्लेवर डालना है, एसेंस डालना है। जो आधा कप चीनी है वो भी मैंने इसमें शामिल कर दिया है और एसेंस से बहुत अच्छी खुशबू आएगी बिल्कुल बाज़ार वाली पेस्ट्री की। और हम पाइनएप्पल जो इतना महंगा टिन है वो यूज़ ही नहीं कर रहे, हम सिर्फ चंद ड्रॉप्स इसके डाल रहे हैं। अब इसको आपने बीट करते जाना है रोक रोक कर मशीन को। तकरीबन तकरीबन ये आठ से दस मिनट इसको लगेंगे ही लगेंगे। ये देखें कितना अच्छा सा ये, लेकिन अभी भी ये ड्रॉप हो रहा है, इसका मतलब अभी ये अंडे हमारे नहीं सेट हुए। इसको और भी ज़्यादा हमने करना है कि रिबन की तरह ये गिरना शुरू हो। ये देखें रिबन की तरह गिर रहे हैं। अब देखिए चार अंडे थे और कितना ज़्यादा फूल गए, और इसमें मैंने कोई ऑयल, कोई मक्खन, कोई घी कुछ नहीं शामिल किया, ठीक है। अब हमने मैदा उठाया, पहले फैलाकर हाफ डालना है, ठीक है, पूरा एक दफ़ा नहीं डालना। या तो अगर आपकी स्पीड <clears throat> है इसकी वन स्पीड पे आप हल्का सा इसको कर लें बस। अगर नहीं आपकी फुल स्पीड पे काम करता है तो फिर आप इसको हटाकर जो हाथ की मदद से इसको करें, ठीक है। बाकी मैदा मैंने डाल लिया और सिर्फ हल्का सा मैंने करना है ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए, और बस इतना सा ही हमने। अब यहाँ पर हमने अगर ज़्यादा मिक्स किया तो जो अंडों में हमने एयर भरी है ना वो ख़त्म हो जाएगी और फिर केक फ्लफ़ी नहीं रहेगा। एयर ख़त्म नहीं करनी, जो हमने अंडों को फुलाया है इतना वो ख़त्म हो जाएगा इस तरह अगर हम इसको ज़्यादा बीट करेंगे इस स्टेज पर। तो इसको मैं अच्छे से झाड़ लेती हूँ, <clears throat> इसको करती हूँ साइड पर। स्पैचुला की मदद से इसको ऐसे कट एंड फोल्ड के मेथड से हमने बिल्कुल लाइट हाथ से मिक्स करना है ताकि नीचे कोई मैदा वगैरह नीचे ना बैठा हो, ठीक है। थोड़ा सा मेरा बैठा है, मैं उसको नीचे से उठाकर तो अच्छे से लाइट हाथ से बिल्कुल आपने फोल्ड करना है, इसको ज़्यादा नहीं करना, मैं बार बार कह रही हूँ, नहीं तो ये फ्लफना जो है ना फ्लफी से ही ख़त्म हो जाएगा। तो अब ये देखें ये एक यकजान हो चुका है, बहुत अच्छा सा रिबन का ये देखें तरह गिर रहा है। अब हमने सांचे में इसको शामिल डालना है। आप देखें मैंने कोई ऑयल, कोई मक्खन, कोई घी नहीं शामिल किया और मैंने यही आपको टाइटल में भी बताया है कि नहीं शामिल करते, बाज़ार वाले भी नहीं करते। ये पेस्ट्रीज़ में ये जो इनके केक होते हैं जो इतने सॉफ्ट और स्पंजी से होते हैं, इसमें नहीं डलता ऑयल, नहीं डलता घी, वो सिर्फ दूसरे जो फ्रूट केक वगैरह होते हैं उसमें डलती हैं ये चीज़ें। ये ऐसे ही बनती हैं पेस्ट्रीज जो है ना, लो कॉस्ट ऐसे ही बनेगी। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने सारा सांचा साफ़ करके स्पैचुला से भी सारा उतार लेती हूँ इसको, मिक्सचर को, और हमने पूरा अच्छी तरह से साफ़ सफाई करके इसको हमने टैप करना है स्लैब पर दो तीन दफ़ा, ताकि जो इसके अंदर एयर बबल्स हैं ना वो निकल जाएं। ये देखें, अब जो पतीला प्री हीटेड मैंने रखा था ना चूल्हे पर, पहले ही मैंने आपको बताया था कि रख लें। अब हमने दम वाली आंच पर ही इसे बीस मिनट के लिए बेक करना है। बीस से पच्चीस मिनट लगेंगे, इससे ज़्यादा इसको बेक नहीं करना क्योंकि इतने में ही हो जाएगा, इसी टाइम में हो जाएगा। ऑयल वाला होता है वो ज़्यादा टाइम लेता है, ये बहुत जल्दी होगा। तो चलें, बीस से पच्चीस मिनट, पच्चीस मिनट हाथ हो चुके हैं। मैं इसको खोलने लगी हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, आप केक चेक करें कितना ज़बरदस्त फूला है, कितना अच्छा फ्लफ़ी है, बहुत सॉफ्ट है। अच्छा, मैं स्टिक स्टिक की मदद से या ये इससे मदद से चेक करके देख लेती हूँ। अंदर से बिल्कुल ठीक है, परफेक्ट है, अंदर से भी पक चुका है। ये मैंने निकाल लिया है पतीले से। अब मैं आपको दिखा रही हूँ कि ये कितना ज़बरदस्त बना है। ये कागज़ हम ऐसे करेंगे तो उठ जाएगा, लेकिन पहले मुझे किनारे साफ़ करने पड़ेंगे इसके छुरी की मदद से। जहाँ जहाँ से चिपक गया है ना वहाँ वहाँ से उतारना पड़ेगा। तो एक तेज़ छुरी की मदद से मैं साइडें साफ़ कर लेती हूँ ताकि मैं इजीली कागज़ को बाहर को खींच सकूँ, निकाल सकूँ कागज़ से इजीली। तो यहाँ साइडें आप साफ़ कर लें, इस तरह हटा लें बर्तन से क्योंकि ये चिपक चुकी हैं, एहतियात के साथ, क्योंकि ये इतना सॉफ्ट होगा कि आपको हैंडल करते हुए थोड़ा सा मुश्किल होगी, ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होगा। तो यहाँ पर हमने सारी साइडें इसकी इस तरह साफ़ कर ली हैं। थोड़ा सा मेरे ख्याल से यहाँ से रह गया है, इसको दोबारा से मैं उतार लेती हूँ, थोड़ा सा चिपका हुआ है। हाँ, यहाँ से भी खोल लिया मैंने। चले अब ये देखें कैसे इजीली ये केक उठ रहा है। बहुत ज़्यादा गर्म है, मैंने अभी अभी पतीले में से निकाला है। ये देखें, मुझे आ, मुश्किल हो रही है निकालने में गर्म सांचे को, लेकिन ये देखें मैंने निकाल लिया। और सांचा आप देखें, ये देखें बिल्कुल क्लियर है, गर्म है। अच्छा जी, तो ये केक हमारा, ये देखें पेस्ट्रीज़ के लिए केक हमारा कितना सॉफ्ट सा ज़बरदस्त सा बग़ैर मक्खन ऑयल और घी के केक तैयार है। देखें, लोग कहते हैं ना पानी वाला केक या दूध वाला केक, हमने कुछ भी नहीं डाला, आपके सामने है। सिर्फ अंडे हैं, मैदा है, चीनी है और जो एक दो एसेंस हमने डाले हैं, बस फ्लेवर के लिए एसेंस डाले हैं। तो केक हमारा रेडी है, बहुत ही सॉफ्ट है। इसको ठंडा होने के लिए मैं छोड़ देती हूँ। और यहाँ पर मैं विपी व्हिप क्रीम यूज़ कर रही हूँ और विपी व्हिप क्रीम ऐसी होनी चाहिए रनी। फ्रीज़र से निकाल कर इसे रखें बाहर आधा पौने घंटे के लिए, इस इस तरह आए, क्रिस्टल्स ना हो इसमें बर्फ़ के।
आइस के क्रिस्टल्स होंगे ना तो आपकी क्रीम नहीं बीट होगी सही, पानी छोड़ देगी बीट होने के बाद। अब इसमें भी मैं पाइनएप्पल एसेंस थोड़ा सा डाल रही हूँ, इससे इतना कि यमी फ्लेवर आएगा, खा के आपको ऐसे लगेगा जैसे पता नहीं कितने सारे पाइनएप्पल इसमें डाले हैं, पाइनएप्पल जूस डाला हुआ है, इतना अच्छा फ्लेवर आएगा। तो क्रीम में भी मैं चंद कतरे डालकर इसको विप करना शुरू कर देती हूँ। अच्छी तरह से इसको बीट करना है। तकरीबन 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 आठ से दस मिनट हमें लगेंगे इसे बीट करके फ्लफ़ी करने में। क्रीम में बार बार कह रही हूँ आइस क्रिस्टल्स ना हो, फ्रीज़र से डायरेक्ट निकाल कर आपने इसको विप नहीं करना, नहीं सही क्रीम आपकी होगी विप। तो इस तरह ठंडी होनी चाहिए, चिल होनी चाहिए। अगर तो गर्मी है तो आप फ्रीज़र में थोड़ी देर इस तरह विप कर करके जग को फ्रीज़र में रखते जाएं दस पंद्रह मिनट के लिए, फिर निकाल के फिर विप कर लें। लेकिन आपने ना गर्म विप करनी है और ना ही क्रिस्टल वाली। ये देखें कितने अच्छे से विप हो रही है। दो मिनट में और इसको विप करती हूँ। ये देखें अभी इसको थोड़ा सा और विप कर लूँ मैं ज़रा।
तो ये देखें बहुत ही
ज़बरदस्त तरीके से विप हो रही है क्रीम, बहुत अच्छे से फ्लफ़ी हो चुकी है। अब इसकी निशानी ये है, इसमें ये लाइनिंग्स आने लग जाएंगी इस तरह और ये गिरेगी भी नहीं। ये देखें कितना ज़्यादा ज़ोर से मैं हिला रही हूँ, ये अपनी जगह पे स्टक है। तो ये क्रीम तैयार हो चुकी है, विप हो चुकी है अच्छे से। इसको मैं इसी तरह जग को फ्रीज़र में रख देती हूँ। और यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक पैन में तकरीबन एक से डेढ़ गिलास पानी है, आप जितना चाहे ले सकते हैं, एक गिलास डेढ़ गिलास ले लें। यहाँ पर मैं दो ढाई टेबल स्पून भर कर चीनी के शामिल कर रही हूँ। ये हम बना रहे हैं आ, केक को सॉक करने के लिए, केक को गीला करने के लिए, मॉइस्ट करने के लिए आ, शुगर वाटर, शुगर सिरप, ठीक है। इसको हल्का सा मैंने गर्म किया है, गर्म लाजमी करना है ताकि चीनी जो अच्छी तरह से डिज़ोल्व हो जाए पानी में। इसको हमने करना है ठंडा। ठंडा होने के बाद ये देखिए मैंने जग में डाल लिया है इसे। और अब यहाँ पर कोई भी आप बोतल ले लीजिए पानी वाली, उसके ढक्कन पर सुई से सुराख कर लीजिए, गर्म कर लीजिए, सुई उससे सुराख कर लीजिए। और यहाँ पर ये पानी मैं इसमें शामिल कर रही हूँ, बोतल में डाल रही हूँ ताकि इजीली मैं जो केक का जो हमारा स्पंज है इसे सोक कर लूँ। पानी अभी बीच में बचा है काफ़ी, तो फिर भी दोबारा यूज़ कर लूँगी मैं इसे। अब इसको सोक करने के लिए साइड पे करते हैं और केक को लेकर आते हैं। ठंडा हो चुका है अच्छे से, बहुत ज़बरदस्त ठंडा हो गया है। और ये देखें इजीली ये कागज़ से हम उतार लेंगे। ये देखें इस तरह हम कागज़ से इजीली इसको केक को, सारे केक को उतार। और सॉफ्ट कितना है, आप मेरे हाथ लगाने से ही आपको अंदाज़ा हो रहा होगा ये कितना सॉफ्ट बना है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इसकी दो लेयर्स काट लेती हूँ, क्योंकि हमने पेस्ट्री तैयार करनी है। तो कोशिश कीजिएगा बड़ी छुरी ले ताकि इजीली आप लेयर्स काट सकें। दो बराबर की ऊपर नीचे हो गई तो कोई मसला नहीं, वो हम क्रीम से कवर कर लेंगे, ठीक है। अच्छे से मैं इसको दरमियान से दो पीस कर रही हूँ।
पेस्ट्रीज़ के जो स्पंज है ना हमारा, इसको दो पीस करने हैं हमने दरमियान से। तो बहुत एहतियात के साथ हाथ रखकर बराबर आपने काट लेने हैं इसको। अच्छे से मैंने काट लिया, नीचे से एक कागज़ थोड़ा सा जुड़ा हुआ है, उसको भी छुरी की मदद से मैं अलग कर लेती हूँ। तो ये देखें, ये देखें कितनी ज़बरदस्त हमारी ये लेयर तैयार हुई और कितनी सॉफ्ट है, ये आपको देखने से अंदाज़ा हो रहा होगा। तो यहाँ पर हम इसको सोक करते हैं। जो हमने शुगर सिरप बनाया आपके सामने ही, इससे हमने इसको सोक कर लेना अच्छी तरीके से। आप देखें ना बाज़ार वाला केक में कितना वो वाटरी वाटरी पानी पानी सा होता है, तो बहुत ज़्यादा वो शुगर सिरप या पाइनएप्पल सिरप बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं वो। तो हमने शुगर सिरप यूज़ करना है अच्छे से इसको मॉइस्ट करने के लिए, ठीक है। मैं कोई बर्तन वगैरह, कोई परात या डिश ले लेती हूँ जिसमें मैं इसको केक को पहले रख लूँ ताकि मुझे इजी हो जाए काम करने में। घर में तो नहीं हमारे पास वो बड़ी बड़ी वो रोलिंग होगी जो केक होती है, मेरे पास गोल है लेकिन उस पर ये साइज़ बड़ा है, ये नहीं आएगा, तो मैं इसलिए ये डिश में, स्टील की डिश में रख रही हूँ इसको। अच्छी तरह से मॉइस्ट करने के बाद मैं इसमें क्रीम की एक पतली सी लेयर लगाऊंगी। अब बाज़ार वाले जो होते हैं बहुत मोटी लेयर लगाते हैं क्रीम की, और उनकी क्रीम भी बिल्कुल भी टेस्टी नहीं होती, खाने को दिल नहीं करता, इतनी अजीब सी क्रीम वो यूज़ करते हैं। लेकिन इसका विपी विप का टेस्ट इतना मज़े का है ना, ये खाली विप की हो ना तो बच्चे चम्मच के साथ खा रहे होते हैं कि मामा ये दे दें हमें, विप की है ये दे दें, बहुत मज़े की है। तो ये इतना टेस्ट टेस्टी है ये क्रीम। तो यहाँ पर मुझे बड़ी छुरी से हैंडल नहीं हो रहा, केक जो है बहुत ज़्यादा मॉइस्ट है तो वो उतर रहा है, इसलिए मैं छोटी छुरी की मदद से अच्छी तरह से क्रीम को एक पतली सी लेयर पूरे केक में फैला दूंगी। देखें छोटी सी छुरी, आप घर की चीज़ों की मदद से आप कितने इजीली अपने बच्चों के लिए बाज़ार से बेहतरीन जो है ना पेस्ट्रीज़ घर में तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी मैं क्रीम ले लेती हूँ और मैं लेयर कम लगा रही हूँ क्रीम की, क्योंकि मैंने ये लो कॉस्ट पेस्ट्री आपके साथ शेयर कर रही हूँ, तो ये वाकई पच्चीस तीस रुपए की ही एक पेस्ट्री आपको पड़ेगी। तो यहाँ पर दूसरी लेयर हम केक की उठाकर इसके ऊपर रखते हैं एहतियात के साथ, और अब इसको हमने जो शुगर सिरप है हमारा उसके साथ सोक करना है, ऊपर रख के सोक करना है। पहले करेंगे तो टूट जाएगा केक, आपके हाथ ही नहीं आएगा। आपने बिल्कुल ऊपर रख कर दूसरी लेयर को इसको अच्छी तरह से सोक करना। पानी ख़त्म हो गया है, इसमें बोतल में मैं थोड़ा सा और डाल लेती हूँ शुगर सिरप, इसीलिए मैंने ज़्यादा बनाया था ताकि ऐन मौके पर मुझे दोबारा से बनाना ना पड़े। किनारों पर मैं ज़्यादा मॉइस्ट करूँगी इसको, थोड़ा सा मैं बोतल में और डाल लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने और डाल लिया है, तो मैं किनारों से भी अच्छी तरह से शुगर सिरप लगा कर इसको सॉफ्ट कर लेती हूँ। ये इतना सॉफ्ट जूसी बनेंगे ना कि मज़ा आ जाएगा। अब देखें ना, चीनी हमने कम रखी थी, आप कहेंगे केक फीके फीके, आप चीनी उसमें भी क्रीम में भी है और ये शुगर सिरप भी चीनी वाला, तो केक का तो टेस्ट बैलेंस हो जाएगा, मीठा बैलेंस हो जाएगा इसका। तो यहाँ पर मैं व्हिप क्रीम डाल रही हूँ फिर से। अच्छी तरह से हमने छोटी छुरी की मदद से ही इसको, ये देखें, पूरी अच्छी तरह से लेयर लगानी है, पतली सी लेयर लगा लें आप एक और। ये इतने मज़े की पेस्ट्रीज तैयार होती हैं, यकीन माने एक झटका लगता है इस पेस्ट्रीज को, ऐसे फटाफट बच्चे मिनट लगाते हैं खाने में। बनाने में मुझे टाइम लग जाता है, बनने में टाइम लगता है, जाहिर सी बात है हर चीज़ को टाइम लगता है। बेकिंग की आप कोई भी चीज़ देख लें उसको टाइम लगता है, मेहनत लगती है, लेकिन खाने में तो पता ही नहीं चलता ये किधर गई, एक इतनी जल्दी फिनिश होती हैं। तो यहाँ पर भी मैं क्रीम थोड़ी सी और डाल लेती हूँ। तो अब आप कहेंगे कि वीडियो इतनी लंबी बना ली है जी, इतनी लंबी वीडियो, ये वो बातें करेंगे, लेकिन मैंने आपको एक एक चीज़ यहाँ पर बतानी है कि किस तरह ये पेस्ट्रीज़ तैयार होती हैं बेकरी में। तो इसके लिए वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, इसके लिए माजरत मैं कर रही हूँ, लेकिन मैं अगर आपको ये नहीं तफसील बताऊँगी तो फिर आपको कैसे पता चलेगा हर चीज़ का। तो यहाँ पर ये देखें, मैं इत, इसीलिए स्किप किए बगैर ये वीडियो आपके साथ शेयर कर रही हूँ ताकि आपको पता चले कि ये देखें कितना इजीली हम इस चीज़ को कवर कर सकते हैं। अब ये जो छुरी है ना, जिग जैग वाली, या कोई भी आपके पास छोटी छुरी है जिग जैग वाली, जो फ्रूट वाली छुरी होती है ना, उस पर अक्सर होते हैं ये कट्स। तो इस तरह आप ये कट्स वाली छुरी लेकर बिल्कुल बाज़ार जैसे पेस्ट्रीज़ के ऊपर होते हैं ना ये वाले लाइनें होती हैं, इस तरह ये लाइनें आप इसके ऊपर लगा सकते हैं। ये देखें, इस तरह एक्स्ट्रा क्रीम भी उतर रही है और इक्वल जो है ना हमारे केक की लेयर ऊपर लग रही है क्रीम की, और पतली सी लेयर लगा रही हूँ मैं, इतनी ज़्यादा बाज़ार वाले तो बहुत मोटी क्रीम की लेयर होती है, आप चाहें तो मोटी लगा सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है, लेकिन मैं इतने ही लगाती हूँ, हल्की फुल्की सी। तो आप चाहें तो ये किनारे काट लें, अगर आप बाज़ार के लिए बना रहे हैं या बेकरी में देना चाहते हैं किनारे काट लें, अगर घर के लिए बना रहे हैं तो कोई मसला नहीं, मैं आपको वीडियो दिखा रही हूँ ताकि अच्छी लगे, लुक अच्छी लगे, इसलिए मैं किनारे काट रही हूँ इसके ताकि नीट लगे। अदरवाइज़ मैं अपने बच्चों के लिए बनाती हूँ, मैं किनारे नहीं काटती। मैं इसी तरह पेस्ट्रीज़ को बड़े बड़े साइज़ में काट कर बच्चों को देती हूँ। किनारे तो ये तो वैसे ही मेरे बच्चों ने खा लेने हैं, लेकिन सिर्फ मैं वीडियो में नीटनेस लाने के लिए आपको आपको दिखाने के लिए। और ये देखें कितना सॉफ्ट है, इस चीज़ से आप देखें कि मुझसे उठाया नहीं जा रहा केक यहाँ से, कि इतना सॉफ्ट है ये, इतना मॉइस्ट है। तो ये यहाँ पर मैं इसको साफ़ करती हूँ किनारों को, ये भी बच्चे वैसे ही खा लेंगे, लेकिन आपने अगर नीटनेस लेकर आनी है या आप किसी पार्टी के लिए बना रहे हैं, अपनी दावत के लिए या बर्थडे के लिए, तो आप फिर इसको किनारों को कट कर लीजिए। पेस्ट्रीज अगर बच्चों के लिए बना रहे हैं ना किसी बर्थडे पार्टी के लिए, तो फिर इनको लाजमी कट कर लीजिए इस तरह।
ऐसे कट करके आप नीट कर सकते हैं किनारों को, तो ये बहुत ही फिर एक किस्म के चौकोर देखें इक्वल सी बन गई। अब पेस्ट्रीज को, छुरी को पहले सबसे पहले साफ़ करें ताकि जो छुरी पे एक्स्ट्रा क्रीम लगी है वो पेस्ट्रीज की कटिंग को ख़राब ना कर सके। अब दरमियान में मैं ऐसे एक कट लगाती हूँ। अब छुरी देखें कि कितनी ईजीली अंदर जा रही है, ऐसे मलाई की तरह। ये देखें मैं निशान लगा लेती हूँ पहले। आठ पेस्ट्रीज ये तैयार ही, और वो एक्स्ट्रा तो वो अगर वो ना हो तो ये केक और भी ज़्यादा चौड़ी पेस्ट्रीज तैयार होंगी, बाज़ार से भी ज़्यादा। बाज़ार की पेस्ट्रीज बहुत ज़्यादा वो छोटी छोटी सी होती हैं। तो ये देखें कितने ईजीली छुरी अंदर जा रही है और यहाँ तक कि केक भी बाहर आ रहा है, इतना सॉफ्ट है केक। तो ये देखें हमारी ये कितनी ईजीली देखें आठ पेस्ट्रीज तैयार होंगी। और फटाफट हमने एक दफ़ा फिर से लाइन ऊपर से क्लियर कर देते हैं हम। यहाँ से मैं कट लगा देती हूँ ताकि अलग अलग नज़र आए। ओके जी, ये हो गई हमारी पेस्ट्रीज तैयार। अब बाज़ार जैसी लुक लाने के लिए पाइपिंग बैग में जो बची हुई क्रीम है वो मैंने पाइपिंग बैग में डाल ली। बिल्कुल बाज़ार जैसी लुक लाने के लिए मैं यहाँ पर छोटे छोटे से फ्लावर बना लेती हूँ एक साइड पर पेस्ट्री के। तो बच्चों को ना ये चीज़ बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करती है, बिल्कुल वो उनको लगता है कि बाज़ार से ही मंगवाया। ये देखें ना, अब लुक ही चेंज हो गई है सिर्फ ये फ्लावर एक लग, लगाने से। और बाज़ार वाले यहाँ पर पाइनएप्पल लगा देते हैं, तो अक्सर अगर देखा होगा पाइनएप्पल की जगह जैम की भी स्लाइसेस छोटे छोटे लगे होते हैं। तो हम लो कॉस्ट बना रहे हैं, हम तो घर में जो जैम है हमारे पास उसमें से छोटे छोटे से इस तरह हम पीसेस निकाल कर इसके ऊपर फ्लावर के ऊपर देंगे तो इससे लुक एकदम से देखें कितना चेंज हुई है, एकदम से कितना अट्रैक्टिव लगने लगा है। बिल्कुल ऐसे लग रहा है जैसे हमने बाज़ार से ऑर्डर करके मंगवाई है। यकीन माने आप किसी पार्टी के लिए, किसी बर्थडे पार्टी के लिए, बच्चों के लिए केक के साथ एक्स्ट्रा जो पेस्ट्रीज ज़्यादा बना कर रख लें, इस तरह बच्चों को दें, बड़ों को दें, कोई भी यकीन नहीं करेगा कि आपने घर में बनाई है कि बाज़ार से मंगवाई है। ये इतनी टेस्टी बनेंगी। तो आप देखें इसकी लुक कैसी लग रही है। उम्मीद है कि आज की वीडियो आपको अच्छे से समझ आई होगी। मैंने इतनी तफसील से ये वीडियो बनाई है और इतना ज़्यादा मैं बोली हूँ, मेरा गला बैठ गया यकीन माने बोल बोल कर। और लेकिन मैंने मुझे यह था मैंने आपको तफसील से हर चीज़ बतानी, हर चीज़ सिखानी है यहाँ पर। तो यहाँ पर मैं एक पेस्ट्री को निकाल चुकी हूँ। देखें ये मेरे पास है था केक, लेकिन राउंड केक के लिए है और इसमें वो लंबे वाला पेस्ट्रीज़ का आना ही नहीं था, जो स्पंज था ना, इसलिए मैंने इस पर नहीं रखा। अब प्लेट में मैं इसको रख चुकी हूँ एक पीस को, और ये देखें ये इतना सॉफ्ट है कि ऐसे हाथ लगाने से झाग की तरह जिस तरह क्रीम, और इतना कि मज़ेदार ये पेस्ट्री है, यकीन मारे कि सब भूल जाएंगे आप, बाज़ार के केक भूल जाएंगे बच्चे आपके, यही फरमाइश करके बनवाएंगे। और इसको दो से तीन घंटे फ्रिज में लाजमी रखिएगा ताकि क्रीम सेट हो सके। अगर वीडियो अच्छी लगी, थोड़ी सी भी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।